हम श्री राम नवमी की भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जन्म हुआ श्री राम का इस दिन तभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संहार वयंभु मनूरिशी ने कोशल नगरी है बनाई शत्रूपा भी पतनी बन करके वक्तों आई मनूरिशत्रूपा दोनों भगत हैं विश्णूजी के एक पाव पेहो करके खड़ कठिन तपस्या करते श्री हरी जी की भक्ती में लिया ऐसा ध्यान लगाए विश्णूजी को सिमिरन करते ना पिये ना खाए हजार वर्षों तक दोनों ने कठिन तपस्या की हैं उनके तपसे प्रसन हो गए श्री हरी विश्णूजी हैं दर्शन देने उन दोनों को चले ही आते हैं जन्म हुआ श्री राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अबतार हुआ दुष्टों का संधार बोले आपके तपसे प्रसन हो करके मैं आया रूप चतुर्भुज विश्णूजी ने उन दोनों को दिखाया कहने लगे हैं विश्णूजी मांगो वर्दान कोई सृष्टी में न ऐसा कुछ जो मैं दे सकता नहीं बोले मनूजो आपने हमको दर्शन दिये हैं आकर ना वर्दान हमारे लिए है कोई इससे बढ़कर फिर भी अगर देना चाहते हो हमें कोई वर्दान इच्छा इतनी आप हमारी बन जाओ संतान पुत्र रूप में आपको हम तो पाना चाहते हैं जन्म हुआशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिए राम अबतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिए राम अबतार हुआ दुष्टों का संधार विश्णुजी ने शत्रूपा और मनुसे यही कहां त्रेता युग के अंत में आपकी पूरी हो इच्छा इंदु मती के गर्व से लेकर जन्म आप आओगे अज महराज के पुत्र बनोगे दशरत कहलाओगे और शत्रूपा बने गिरानी आपकी कोशल्या कोशल्या के गर्व से ही फिर मेरा जन्म होगा जेश्ट पुत्र मैं बनूँ आपका होगा नाम मेरा राम और अयोध्या नगरी होगी बड़ा ही पावन धाम ये वर्दान मनु को विश्णु जी दे जाते हैं जन्म हो आशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार विश्णु जी ने दिया वर्दान वो सच ही होना था अज महराज के घर में है तशरत का जन्म हुआ आज तो कोशल नगरी में भगतों बड़ी खुशियां छाई देवी और देव भी आये देने इन्हें बढ़ाई धर्म शास्त्र की सिक्षा राजा दशरत ने ली है अस्त्र और शास्त्र चलाने की भी विद्या सीख ली है राज कुमार से राजा कोशल का है इन्हें बनाया युवा अवस्था में आये तो पिता ने विवा कराया तीन रानियों को घर में वो ब्याह कर लाते हैं जन्म हुआ शीराम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कधा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार राजा दश्रत हुए हैं भक्तों बड़े वीर बलवान वेद पुरान और उपनिश्दों का उन्हें था पूरा ज्यान प्रजा के वासी सभी सुखी थे कोई दुखी नहीं तीन लोक में उनके राज की ख्याती है फैल गई देवा सुर संग्राम विभक्तों एक बार जो हुआ है देवों की भी राजा दश्रत ने की सहायता है बड़ी कुशलता से राजा दश्रत है राज चलाते हसी खुशी में वर्ष अने को यूही वीत जाते पर संतान का सुखना राजा दश्रत पाते हैं जन्म हुआ शीराम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार अपने कुल गुर वशिष्ट राजा दश्रत ने बुलवाए बोले गुरुवर उम्र मेरी है अब तो ढलती जाए रीती नीती से मैंने अपना राज धर्म है निभाया जाने कौन सफाप है गुरुवर मेरे आगे आया वर्ष अने को बीत गए कोई ना संतान हुई पुत्र प्राप्ति के बिना किसी की होती गती नहीं गुरु वशिष्ठ ये बोले राजन तुम ना घबराओ पुत्र ये श्ठी यग कायो जन राजन करवाओ गुरु वशिष्ठ ही उन्हे उपाए फास बताते हैं जन मुह आशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अबतार हुआ दुष्ठो का संधार जब लिये राम अबतार हुआ दुष्ठो का संधार जाजा दशरत करने लगे फिर यग की तैयारी कोशल नगरी में जैसे आज उस सब हो भारी शाम वर्ण का घोडा यग्य के लिए है छुडवाया रिशि मुनियों और ज्ञानी जनों को यग्यू में बुलवाया रिशिश्विंगी ने आकर पुत्रेश्ठी यग्य करवाया भोने लगे हैं मंत्रों चारण रीती रिवाज निभाया पूत्रेश्ठी यग्य संपूरण भक्तों जब हुआ है राजा दशिरत ने ब्राम्हन को बहुत सदान दिया है अगनी देव फिर तकट यग्य से स्वयम हो जाते हैं जन्म हो आशिराम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिए राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार हवन कुंड से होके प्रकट जब अगनी देव आये एक खीर का पात्र है वो अपने हाथों में लाए खीर का पात्र उन्होंने राजा दशरत को सौपा है देने लगे जो पात्र तो राजा दशरत से कहा है यग्य कहे परसाद ये राजन लेकर महल में जाओ अपनी तीनों हीरानियों को यग्य प्रसाद खिलाओ अगनी देव को राजा दशरत ने है प्रणाम किया यग्य प्रसाद को है मस्तक से उन्होंने लगा लिया खुशी खुशी उसे लेकर फिर महलों में आते हैं जन्मु हो आशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कदा सनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार तीनो रानियों मेरा दश्रत ने उसे बटवाया पूजा पाठ कर तीनो रानियों ने उस खीर को खाया तीनो रानिया खाने से उसके हो गई गर्ववती हैं राजा दश्रत के लिये तो ये घडियां खुशियों की हैं किन्तु इंतजार की घडियां होती हैं वड़ी भारी सोची रहे कब मेरे आंगन में गूझे किलकारी समय का पहिया अपनी गती से चलता ही गया है फिर खुशियों का दिन भी वक्तों निकट ही आ गया है लेके जनम श्रीराम को शल्या गर्व से आते हैं जनम हुआ श्रीराम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अबतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिये राम अबतार हुआ दुष्टों का संधार कै कई गर्व से फिर है भक्तों भरत ने जनम लियां राजा दश्रत के महलों में हो गई दो गुनी खुशियां रानी सुमित्रा ने तो दो पुत्रों को जनम दिया है गुरू वशिष्ट ने लक्ष्मन और शत्रू घन नाम रखा है नगर के वासी इसी खुशी में जुमे नाचे गाए एक साथ ही चार पुत्र राजा दश्रत घर आए कोशल प्रदेश में चा गई है खुशियों की बाहा खोल दिये राजा दश्रत ने राज कोश के द्वा गुरू वशिष्ट से नाम करण चारों का कराते हैं जनम हो आशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी का दिन है राम अवतार में विष्णू जी ने भगतों लिया जनम है शत्रू पार मन को जो भी है वरदान दिया वचन निभाया विष्णू जी ने पूरा उसे किया गुरू वशिष्ट के सानिध्य में सिक्षा दिक्षाली है बचपन में ही पढ़े इन्होंने वेद पुरान सभी है इस अवतार में विष्णू जी पुर्शोत्तम कहलाए अस्त्र शस्त्र भी उन्हें चलाने गुरू वशिष्ट सिखाए जग के पालन हार ये कैसी लीला रचाते है जन्म हो आशी राम का इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार जब लिये राम अवतार हुआ दुष्टों का संधार चैत्र मास के नवरात्रे भगतों जब जब आएं नवदुरगा के नौरूपों को तब पूजा जाएं सिद्धी दात्री मा की पूजा भी करते इस दिन हैं और आज के दिन ही तो श्री राम का हुआ जन्म है राम नाम भगतों को भव से पार लगाता है सिद्धियां देने वाली सिद्धी दात्री माता है एक साथ ही दो प्योहार मनाए जाते हैं दश्रत नंदन श्री राम के सब गुण गाते हैं श्री राम नवमी भी आज के दिन ही मनाते हैं जन्म हुआ श्री राम के इस दिन कभी मनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जब लिए राम अवतार हुआ दुष्टों का संहार